गुआवा जिसको हिंदी में अमरूद कहते हैं, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और उसकी जो पत्तियाँ होती हैं वो भी बहुत फ़ायदेमंद होती हैं। Anti bacterial, anti fungal properties से भरपूर होती हैं और इसको उबाल करके इसका पानी लगाने से बालों की सारी समस्याएं दूर होती हैं। बालों में जो भी फंगल इन्फेक्शन है, डैंड्रफ है, वो सब खत्म हो जाता है। गुआवा के पत्तों को बहुत पुराने समय से ब्यूटी में यूज़ किया जाता है। साथ ही साथ बालों में जो, जो स्काल्प में ऑयलीनेस होता है वो दूर करता है ये, जिससे कि बालों में फिर से रीग्रोथ होता है, बालों की जड़ को एकदम साफ रखता है। तो फ्रेंड्स, गुआवा के पत्ते ले लीजिए, दस पंद्रह बीस जितने मिल जाए उतना ले लीजिए, फ्रेश पत्ते लेने हैं। अब इसको छोटे-छोटे टुकड़े में काट देना है। अगर ताज़े-ताज़े मुलायम वाले पत्ते मिल जाएं तो दो पत्ते तोड़ करके रोज़ खाइए, बहुत ही फ़ायदा करता है। कुछ लोग इसका चाय बना के, काढ़ा बना के भी पीते हैं, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो खैर, यहाँ पर हम बालों के लिए बना रहे हैं टोनर। तो यहाँ पे लगभग दस पंद्रह पत्तियाँ ले ली है, काट करके कढ़ाई में रख दिया है और दो ग्लास इसमें पानी डाल देना है। अब इसको मीडियम फ्लेम पे उबलने के लिए रख देना है। फ्लेम बहुत तेज भी नहीं रखना है, बहुत कम भी नहीं रखना है, बीच बीच में एक आध बार चला देना है। अब डाल देना है इसमें एक चम्मच मेथी दाना, ये बालों को काला घना मजबूत रखने में हेल्प करता है। साथ ही साथ डाल देना है एक चम्मच कलौंजी, ये भी बालों के लिए बहुत ही बढ़िया होता है, बालों में शाइनिंग देता है, मजबूत करता है बालों को। आधा चम्मच इसमें लौंग डाला, लगभग पंद्रह बीस पीस है लौंग। ये डैंड्रफ को दूर करता है, फंगल इन्फेक्शन से दूर रखने में बहुत हेल्प करता है। मीन्स बालों की जड़ों को एकदम हेल्दी रखता है, जिससे कि बहुत ही आसानी से बालों में रिग्रोथ होता है। तो दोस्तों, अब इसको सात आठ मिनट मीडियम फ्लेम पे अच्छे से उबाल देना है। थोड़ी ही देर में आप देखेंगे कि पानी का कलर चेंज होने लगा है। जो गुआवा के पत्ते हैं वो अपना रस छोड़ने लगे हैं, साथ ही साथ लौंग, मेथी, कलौंजी भी डाला है, वो सब भी अपना अपना रस छोड़ेंगे। तो ये बहुत ही हेल्दी पानी बनके तैयार होता है। जब पानी वन थर्ड रह जाए, जैसे दो ग्लास पानी डाला है तो एक ग्लास से कम हो जाना चाहिए। पानी काफ़ी पहले से गाढ़ा हो गया है। अब इस स्टेज पे स्विच को ऑफ कर देना है। लगभग आठ नौ मिनट हो चुका है। अब स्विच को ऑफ कर दिया है। देख रहे हैं ना कितना बढ़िया गाढ़ा पानी बनके तैयार हो गया है। अगर आप चाहें तो इसमें एलोवेरा जेल भी मिला सकते हैं, फ्रेश एलोवेरा जेल भी या रेडीमेड वाला भी। बालों से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स हैं, गंजापन की शिकायत, बालों का फ्रिजी होना, बालों का झड़ना, सब दूर हो जाएगा। अब इस पानी को छान लेना है, थोड़ा सा दबा दबा के ही छान लीजिएगा ताकि सारा जूस इसमें आ जाए। जैसा कि पहले भी बताया दोस्तों कि अगर आप चाहें तो इसमें एलोवेरा जेल मिला सकते हैं, फ्रेश वाला भी मिला सकते हैं, फ्रेश पत्तियों का जेल या रेडीमेड वाला भी मिला सकते हैं, लेकिन ये कंपलसरी नहीं है। बिना एलोवेरा जेल के भी इसको आसानी से और अच्छे से लगाया जा सकता है। तो जब ये ठंडा हो जाए तो किसी भी बॉटल में भर के आप फ्रिज में पंद्रह दिनों तक स्टोर कर सकते हैं।
और बालों की जड़ में जब बाल एकदम साफ हो तभी पूरे जड़ में लगाइए, दो तीन घंटा रहने दीजिए या ओवरनाइट भी रख सकते हैं। उसके बाद अगले दिन आप इसको शैम्पू कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, वीक में दो से तीन बार इसको लगाना ही लगाना अच्छे रिजल्ट के लिए। साथ ही साथ अच्छी नींद लेना है, ढेर सारा पानी पीना है, मिनिमम तीन लीटर। साथ ही साथ स्पाइसी और ऑयली फूड बिल्कुल भी नहीं खाना है, ढेर सारा सैलड्स खाना है, पेट एकदम सही रहना चाहिए परफेक्ट रिजल्ट के लिए। तो फ्रेंड्स, इन सारी चीज़ों को आजमाइए, एक महीने के अंदर आपको परफेक्ट रिजल्ट मिलने लगेगा। और इस वीडियो को देखने के लिए आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद।